आज का हमारा टॉपिक है new Cartesian sign convention for spherical mirror. Sign convention की बात करेंगे हम इस टॉपिक के अंदर। फर्स्ट हम बात करते हैं मिरर या लेंस। जो साइन कन्वेंशन होगा वो मिरर के अंदर भी होगा, लेंस के अंदर भी होगा। बेटा इसको ध्यान से आपको समझना है। फर्स्ट हम बात करते हैं, ये हमने मिरर लिया और ये इसका बाहर वाला पार्ट क्या है, पेंटेड पार्ट है, ये बाहर पेंट कर रखा है। और ये जो अंदर गहरा भाग है इधर वाला, ये क्या है, रिफ्लेक्टिंग पार्ट। कॉन्केव मिरर के बारे में हम पढ़ चुके हैं अच्छी तरह। कोई भी जो ऑब्जेक्ट होता है वो कभी भी पेंट वाले भाग की साइड में नहीं होता, ये आपको पता है। फॉर एग्जांपल हमें अपनी इमेज देखनी है मिरर के अंदर, तो हम पेंट, जो मिरर का पेंटेड पार्ट होता है उसके पीछे जाकर नहीं खड़े होते। कहाँ खड़े होते हैं, उसके सामने इस साइड में खड़े होंगे। तो मिरर के अंदर आपको ध्यान रखना है, जो ऑब्जेक्ट होगा वो हमेशा क्या होगा, लेफ्ट साइड में। किधर होगा, लेफ्ट साइड में। ये ऑब्जेक्ट कहाँ होगा, लेफ्ट साइड। इसको भी करने से पहले मैं आपको और भी इजी बताता हूँ। मैथ्स के अंदर सेवन्थ में भी, टेंथ में भी और ट्वेल्थ में भी साइन कन्वेंशन आप पढ़ते हो। ये इस तरह का एक ग्राफ बनाते थे हम। इस साइड में क्या होता था, एक्स, इधर क्या लेते थे, एक्स डैश, ऊपर वाई और नीचे वाई डैश। जो एक्स एक्सिस है इस पर तो क्या होता था, प्लस होता था, इधर वन टू थ्री और ये बीच में जीरो, और इस साइड में minus one minus two minus three, इस तरह लेते थे हम। उसके बाद वाई एक्सिस की बात करते हैं। वाई एक्सिस जो ऊपर है, ऊपर की तरफ हम प्लस लेते थे वन टू थ्री और नीचे minus one minus two Y dash axis पर। ये साइन कन्वेंशन थी। अब आपको पता भी होगा ये वाई पर क्या होगा आपका प्लस, इधर भी अगर ऊपर की तरफ बात करें तब प्लस, इधर भी ऊपर की तरफ बात करें तब हमारा क्या होगा प्लस, नीचे की दिशा में क्या होगा माइनस होगा। और इस लाइन की बात करें ओनली इस लाइन पर तब क्या प्लस, और इस लाइन की बात करें तब माइनस होगा। अब सेम मिरर के अंदर बिल्कुल इजी लगेगा आपको, कुछ भी रटने की ज़रूरत नहीं है, अच्छी तरह समझना, समझ में आ जाएगा तुरंत ही। ये मिरर ले लिया हमने, ये मिरर का हो गया ओरिजिन पॉइंट। इस साइड को हमने मान लिया एक्स एक्सिस, इधर मान लिया हमने एक्स डैश, ऊपर वाले पॉइंट को वाई और नीचे वाई डैश एक्सिस।
और ये क्या होता है आपका मिरर का पोल, जिसको हम एज ए मैथ की तरह ओरिजिन एज्यूम करते हैं। अब आपको पता है सभी दूरियाँ जो है मिरर के अंदर पोल से मेजर की जाती हैं, नापी जाती हैं। अब यहाँ से हम बात करें पोल से लेकर ये जो लाइन है हमारी, इधर क्या होगा, ऑब्जेक्ट रखा जाएगा। तो ऑब्जेक्ट की पोजीशन इसने ले ली, ये बी पॉइंट लिया ऑब्जेक्ट, पी से लेकर बी ऑब्जेक्ट है, तो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस क्या होगी, इस साइड में है तो क्या होगी आपकी, नेगेटिव होगी। ऑब्जेक्ट क्या होगी, नेगेटिव। अगर ऑब्जेक्ट के तौर पर हम लेते हैं आपको, ये हो गई ऑब्जेक्ट आप, और आपकी कुछ ना कुछ हाइट है। अकॉर्डिंग टू ये डायरेक्शन, वाई एक्सिस डायरेक्शन में अगर हाइट की बात करें हम, तो हाइट क्या हो गई आपकी, ऊपर की डायरेक्शन में तो प्लस आ गई वाई एक्सिस, और पोजीशन की बात करें जहां पर ऑब्जेक्ट रखा गया है तब क्या आ जाएगा आपका माइनस। तो यहाँ पर ये दोनों बातें अच्छी तरह क्लियर हो गई होंगी। डिस्टेंस अगर इस साइड में है तो क्या होगी आपकी नेगेटिव, और अगर हाइट ऊपर की बात करें तब पॉजिटिव, हाइट नीचे की बात करें तब नेगेटिव। और अगर इस डायरेक्शन की बात करें इस एक्सिस के तब प्लस आएगा, अगर ऊपर की डायरेक्शन की इधर भी बात करें तब भी क्या आएगा, प्लस आएगा। इधर भी ऊपर direction plus, upward Y axis क्या होगा आपका, प्लस होगा। और डाउनवर्ड क्या होगा, वाई डैश एक्सिस, अगर हम बात करें इसकी डाउनवर्ड तो क्या होगा आपका, नेगेटिव होगा। और इस पर क्या होगा आपका, माइनस, और इधर प्लस। ये क्या थे आपके कुछ साइन कन्वेंशन थे sperical mirror के अंदर। मिरर चाहे कनकेव हो, कन्वेक्स हो, लेंस भी कनकेव कॉन्वेक्स, हर एक के अंदर साइन कन्वेंशन हमें अच्छी तरह पता होनी चाहिए। वो डायग्राम या इमेज फॉर्मेशन होगी तब उस दौरान हमें ये बातें याद रखनी है और इसी के अकॉर्डिंग उन पर हम साइन कन्वेंशन करेंगे। Thank you.